नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। नेशनल जनमत के माध्यम से हम आप तक वो बातें लेकर आना चाहते हैं और लेकर आते भी हैं जो देश के तमाम सारे मुख्य धारा के तथाकथित मीडिया संस्थान आपको नहीं दिखाते हैं। वो केवल वही बात दिखाते हैं जो सरकार लोगों तक पहुंचाना चाहती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे, सरकार ने अभी दो कदम उठाए और दोनों कदमों में अपनी खुद से पीठ थपथपा रही है और ये साबित करने की कोशिश कर रही है कि सरकार दलित और पिछड़ों की हिमायती है। पहला कदम ओबीसी आयोग यानी कि पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा देना। दूसरा कदम एससी st एक्ट को संसद में विधेयक लाके एक कानून बनाना। अब दोनों ही मामलों में जिसमें वो पीठ थपथपा रही है, आप एक बात समझने की ज़रूरत है कि क्या संवैधानिक दर्जा जो देने की बात कर रही है और सारे लोग खुश होकर उस बात को सुन रहे हैं, तो क्या संवैधानिक दर्जा मिलने के बाद अगर ओबीसी का कहीं रिजर्वेशन या हक मारा जा रहा है तो वो कितना सशक्त होगा? पिछड़ा वर्ग आयोग क्या ऐसे मामलों में सुनवाई करेगा? बहुत सारे प्रश्न हैं जिनके उत्तर नहीं हैं, लेकिन लोग बस इसी में खुश हैं कि पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा मिल गया है। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि क्या दर्जा मिल दर्जा एससी एसटी आयोग को भी पहले से संवैधानिक दर्जा था, तो क्या एससी एसटी आयोग में किसी चीज़ की सुनवाई होती थी तो क्या उस पर कोई सज़ा हो जाती थी, क्या कोई कार्रवाई होती थी? वहाँ भी फाइलें धूल धूल फाँकती थी, यहाँ भी फाइलें धूल फाँकेंगी। खैर अलग बात है, पिछड़े वर्ग के नेताओं को एक राहत मिल गई और उनको कहने को मिला कि हम इसलिए बीजेपी के साथ थे कि देखिए हमने एक बहुत बड़ा एक कदम उन उनके माध्यम से पूरा करवा लिया। खैर ये राजनीति का विषय है। दूसरे हम मामले पे आते हैं एस सी एस टी एक्ट पे। तो आप देखिए कि खुद पहले इसी सरकार ने उसको ख़त्म किया। हालांकि सरकार कहती है कि सुप्रीम कोर्ट ने ख़त्म किया, हमारा रोल नहीं है, लेकिन इसी सरकार के की तरफ से जो वकील थे उन्होंने इसकी इसके खिलाफ में दलीलें दी थी, तभी वो केस हारी थी सरकार वहाँ पे। अब बनी बनाई चीज़ को दोबारा आपको ही लौटा के वो कह रहे हैं कि हमने आपको नई चीज़ दे दी है। खैर इस ढंग से लोग आपको नहीं बताते हैं, तो हमने इसीलिए इस बारे में दिल्ली के वरिष्ठ पत्रकार हैं और सामाजिक चिंतक चिंतक हैं अनिल चमड़िया जी, जो लखनऊ आए थे, क्योंकि मंडल दिवस था आज, उसका उसके में उसी के उपलक्ष्य में एक सेमिनार आयोजित किया गया था लखनऊ में, उसी में आए। तो हमने उनसे इन दोनों ही बिंदुओं पर बात की। आप खुद इसका अलग पहलू सुनिए। आज मंडल दिवस सेमिनार का आयोजन किया गया। वरिष्ठ पत्रकार और सामाजिक चिंतक अनिल चमड़िया जी दिल्ली से चलकर यहाँ पर आए, तो हम उनसे दो चीज़ों पर जान लेते हैं जो दो मौजूदा इस समय टॉपिक हैं। एक तो ये सरकार कह रही है कि हमने एस सी एस टी एक्ट को एक्ट लाके दोबारा से लागू कर दिया है। तो पहले वही छीनती है, वही लागू करती है। इसको आप किस ढंग से देखते हैं?
नहीं, यही बात है। देखिए, एक तो सरकार क्या दे रही है, आप अगर इस कानून को और सख्त करते हैं, और सख्त क्या होता है, सख्त का केवल प्रावधान नहीं होता है कि आपने कोई कानून की किताब में लिख दिया, ज़मीनी स्तर पे वो कितना लागू हो पा रहा है, ये सख्ती का एक प्रमाण हो सकता है। हमने ये देखा कि इस कानून के रहते इस देश में अगर सबसे नृशंस और विभत्स जो दलित अत्याचार की घटनाएँ हुई पिछले ये तीन चार सालों में बढ़ी हैं। पहले होती थी घटनाएँ, होती रही हैं घटनाएँ, सदियों से हो रही हैं, लेकिन जिस तरीके से लोग मारते हैं और वीडियो भी बनाकर उसका जारी करते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि सरकार की ओर से, व्यवस्था की ओर से कोई ऐसा मैसेज नहीं गया है कि भाई अगर इस तरह की हरकतें होंगी तो ये बर्दाश्त नहीं होगा। तो ये जो बात आप ये बार बार जो ये कहते हैं कि हमने ये मजबूत कर दिया, ये कुछ नहीं है। ये छीन लेते हैं पहले और छीन लेने के बाद कहते हैं देखिए हमने तो बहाल कर दिया, उसी को ये मजबूती करार देते हैं। तो मजबूती करार तो ये भाई नहीं हुआ, ये तो ठगी का मामला हुआ, ये तो आप बेशर्मी की हद कर दी लोकतंत्र में। आप सचमुच में इस देश में चाहते हैं कि जो दलित हैं वो सम्मान से जिए, तो कम से कम आप इसका मैसेज तो दीजिए सोसाइटी में इस तरीके से कि कोई हिम्मत नहीं करे। क्या बात बात है कि भाई दलितों पर अत्याचार, महिलाओं पर अत्याचार, मुसलमानों के खिलाफ अत्याचार, ईसाइयों के खिलाफ अत्याचार, क्या बात है भाई।
एक सवाल और सर कि पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा देने को ये अपनी उपलब्धि मान रहे हैं, इसको किस ढंग से समाज को देखना चाहिए?
भाई देखिए, ये सिंबॉलिक जो, जो चीज़ें हैं प्रतीकात्मक, इसी को ये बतौर उपलब्धि ये हर चीज़ को ये बताते हैं। मैं ये कहता हूँ कि अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आयोग तो बहुत पहले से संवैधानिक है। आप उसकी रिपोर्ट को देख लीजिए, उसकी रिपोर्ट तो धूल चाटती है। आप उसको देख लीजिए, उसकी कार्रवाइयों को कि कोई दलित जाके वहाँ आवेदन करे कि हमारे खिलाफ अत्याचार हो रहा है, आप इसको संज्ञान में लीजिए, कितनी उसके खिलाफ कार्रवाई होती है, कितनी कार्रवाई होती है। आप मुझे आठ दस पंद्रह घटना, चुनिंदा कुछ घटनाओं को जहाँ की आपका, आपकी, आ, आपकी पॉलिटिक्स सधती है, जहाँ की आपको वोट बैंक की बात, आप जैसे मान लीजिए आप अलीगढ़ की बात उठाएँगे, बिना सोचे समझे कि अलीगढ़ की जो बुनियाद है वो क्यों पड़ी, क्या है, केवल आप चूंकि सांप्रदायिक रंग देना है और एक दलितों का एक सांप्रदायिकरण करना है, तो आप इस तरह से इसका उपयोग करते हैं। तो ये जो संवैधानिकता जो है, क्या वो जो चीज़ें हैं उसका केवल सांप्रदायिकरण करने के लिए है? बाबा साहब का नाम केवल सांप्रदायिकरण करने के लिए है? आप लेकिन इसका उपयोग इसी रूप में करते हैं और ये साफ-साफ दिखाई देता है। इसीलिए इसका आप ठोस कोई बात कि भाई ठीक है, इस संवैधानिक दर्जा देने से क्या हासिल होता है, क्या हासिल हुआ है, ये अगर आप बताइए। इसको अगर आप इंस्ट्रूमेंट के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए आप बार-बार शोर मचा रहे हैं संवैधानिकता संवैधानिक, तो ये बात समझ में नहीं आती।
आपने सुना इसीलिए हम नेशनल जनमत के दर्शकों से अपील करते हैं कि आप अपने आँख कान इसलिए खोले रखिए क्योंकि किसी भी बात के दो पहलू होते हैं। हम सरकारों द्वारा फैलाए गए महिमा मंडन और भ्रम जाल में फंस जाते हैं और ये मान लेते हैं कि हमारे लिए बहुत क्रांतिकारी कदम हो गए। जब जब ओबीसी आयोग को संवैधानिक दर्जा देने की बात जो व्यक्ति आपसे कहे तो उससे पूछिए कि आखिर उसमें कौन सी नई ताकत इसमें ऐड हो गई है, आखिर कौन सी ऐसी चीज़ हो गई है, क्या ओबीसी का जो आरक्षण और हक मारा जा रहा है पूरे उत्तर प्रदेश से लेकर पूरे देश भर में, तो क्या ये संवैधानिक दर्जा मिलने से हमारा आरक्षण हमें वापस हो जाएगा? ओबीसी के साथ जो उत्पीड़न हो रहा है ओबीसी और दलितों के साथ, क्या इसको संवैधानिक दर्जा मिलने से ये दूर हो जाएगा? ऐसा नहीं है। तो आपने खुद सुन, सुना कि वरिष्ठ पत्रकार अनिल चमड़िया जी ने क्या बताया। तो मैं ये नहीं कहता कि यही बात सत्य होगी, लेकिन हर बात को दो पहलुओं के माध्यम से समझिए, तभी आप सही तौर पे समझ पाएंगे कि आपके साथ न्याय हो रहा है या अन्याय। आप देखते रहिए नेशनल जनमत। हम इसी तरीके से आपको नई नई खबरों से अपडेट करते रहेंगे। धन्यवाद।
दोस्तों, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।